Hello friends, आपका स्वागत है explain me banking में, जहां पर हम आपके बैंकिंग को आसान बनाते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप YONO SBI में कैसे रजिस्टर कर सकते हैं और रजिस्टर करने के बाद उसको आप कैसे यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये जानना है तो आप हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें। इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से YONO SBI एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा और इंस्टॉल करने के बाद उसे ओपन करना पड़ेगा। जैसे ही आप उसे ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आपको जो परमिशन मांगे उसे अलाउ कर दें। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर मुझे नीचे में तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, new to SBI, existing customer, I have activation code. अगर आपके पास एसबीआई का अकाउंट नहीं है तो न्यू टू एसबीआई में क्लिक करें। अगर आपके पास एसबीआई का अकाउंट है तो एग्जिस्टिंग कस्टमर में क्लिक करें और अगर आपके पास Activation कोड है तो यहाँ पर थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। तो मेरे पास ऑलरेडी मैं एसबीआई का कस्टमर हूँ तो मैं यहाँ पर आ, बीच वाले एग्जिस्टिंग कस्टमर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। अब फिर से आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। Login using internet banking ID, अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है ऑलरेडी पहले से तो आप आपको ये और पहला वाला ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। अगर आपके पास नहीं है और आप एटीएम कार्ड के द्वारा रजिस्टर करना चाहते हैं तो आपको बीच वाला ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। और अगर आप अकाउंट डिटेल्स के द्वारा रजिस्टर करना चाहते हैं SBI yono में तो आपको लास्ट वाला ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। तो मेरे पास ऑलरेडी इंटरनेट बैंकिंग का आईडी है तो मैं यहाँ फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज कर रहा हूँ। अगर आपको जानना है कि एटीएम कार्ड से कैसे रजिस्टर करते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम इसके लिए एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे। तो मैं अभी यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग से कैसे रजिस्टर करते हैं वो बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं इंटरनेट बैंकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर अब आप देखेंगे कि यहाँ लिखा हुआ आ गया है do you have internet banking ID, तो मेरे पास है तो मैं यहाँ पर यस पर क्लिक कर देता हूँ। यस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मुझे इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी मांगा जा रहा है, उसके नीचे पासवर्ड मांगा जा रहा है इंटरनेट बैंकिंग का, और यहाँ रेफरल कोड मांगा जा रहा है। आप चाहें तो इसे डाल भी सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो मैं फटाफट से ये सारी डिटेल्स यहाँ पर भर देता हूँ। सारी डिटेल भरने के बाद नीचे सबमिट का बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा और यहाँ पर एम पिन के रिगार्डिंग कुछ कॉन्सेंट लिखा हुआ है तो आप इसे चाहे तो पढ़ सकते हैं। और नीचे आने के बाद यहाँ पर ऑलरेडी टिक किया हुआ है तो यहाँ पर अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको ये एप्लीकेशन यूज करने के लिए सबसे पहले छः डिजिट का एम पिन बनाना पड़ेगा। इसी एम पिन के द्वारा आप इस YONO SBI में लॉगिन कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर छः डिजिट का एम पिन बना देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं एम पिन बनाने के लिए यहाँ पर नीचे में भी आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, तो इसी के अनुसार आप अपना एम पिन बनाएं और एम पिन ऐसा बनाएं कि आपको फ्यूचर में याद रह सके। तो चलिए मैं यहाँ पर एम पिन बना लेता हूँ। और जैसे आप यहाँ पर बॉक्सेस में एम पिन अपना डाल देंगे तो यहाँ सबसे नीचे में नेक्स्ट का बटन दिया हुआ है, तो इस नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर दें।
नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी भेजा जाएगा। अगर आपने अभी तक अपने एसबीआई अकाउंट में अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं करवाया तो हमारा ये वीडियो देखकर आप अपने एसबीआई अकाउंट में अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करवा सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर मैं अपना ओटीपी डाल देता हूँ। अपना ओटीपी डालने के बाद नीचे दिए गए नेक्स्ट बटन पर अब क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आपके सामने कॉन्ग्रेचुलेशंस का मैसेज आ जाएगा और लिखा हुआ है यू हैव सक्सेसफुली रजिस्टर्ड, मतलब कि आपका अकाउंट yono sbi में रजिस्टर्ड हो गया है। अब आगे बढ़ने के लिए यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दें। ओके पर क्लिक करते ही आपका yono sbi में लॉगिन हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मेरा yono sbi में अकाउंट लॉगिन हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि yono sbi को कैसे यूज करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम yono sbi को कैसे यूज करते हैं इसके ऊपर एक अलग से सेपरेट वीडियो बना देंगे। और इसके थ्रू कैसे पैसा ट्रांसफ़र भी करते हैं ये भी जानना है तो इसके ऊपर रिगार्डिंग भी आप कमेंट करें, हम इसके ऊपर भी एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों देखा आपने कि कितनी आसानी से हम अपने yono SBI account में रजिस्टर कर सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं। तो मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
इसलिए इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर से कर दे और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले। Thanks for watching this video. मिलते हैं अगले बैंकिंग इन्फॉर्मेशन के साथ।